हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल rajasthan pharmacy में। आज हम बनाएंगे pharmacy kit, जिसके अंदर जो न्यू स्टूडेंट है, जो हमारे pharmacy कॉलेज के अंदर फर्स्ट बार जा रहे हैं, उनको पता होना चाहिए कि laboratory के अंदर जाते हैं तो उस टाइम हमारे पास कौन-कौन से मटेरियल होने चाहिए। वैसे तो laboratory में हमें अपरेटस और इंस्ट्रूमेंट laboratory खुद देती है, लेकिन कॉलेज से द्वारा दिए हुए <clears throat> मटेरियल उनके अलावा हमारे पास खुद से होने चाहिए। जैसे कि सबसे पहले आता है हमारे पास एप्रिन। एप्रिन जैसे कि ये हमारा एप्रिन है। एप्रिन दो पर, ये वाइट लैब कोट भी बोलते हैं इसको। ये अपने pharmacy में लैब के अंदर जाने से पहले कंपलसरी होता है। ये हमें बैक्टीरिया से प्रोटेक्ट करता है और ये दो प्रकार का आता है, एक तो लेडीज होता है, एक जेंट्स होता है। लेडीज़ के अंदर ये ट्रिपल जे, ट्रिपल जेब नहीं होती, टू ही जेब होती है। जैसे कि ये जेब है, ये पॉकेट है, ये पॉकेट जेंट्स के अंदर लैब कोट के अंदर है और लेडीज जब लेडीज कोट होता है उसके अंदर ये नहीं होती है। फिर उसके बाद हमें लैब जैसे ही pharmacy kit बनाना है तो उसके लिए सबसे पहले हमें एक इस साइज़ का बॉक्स लेना होगा। इस साइज़ का बॉक्स लेने के लिए लेकर के उसमें हमारे पास क्या-क्या होना चाहिए, जैसे कि लैब के अंदर हम जाते हैं, एच सी एल होता है, H two S O four होता है, उससे हमें प्रो-, बॉडी को प्रोटेक्ट करना होता है। तो उसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए ग्लव्स। ये जैसे कि मैंने ग्लव्स ले लिए हैं। ग्लव्ज, ग्लव्ज हमारे <clears throat> बॉडी, बॉडी यानी हाथों को प्रोटेक्ट करेगा। उसके अलावा हमारे पास होने चाहिए मास्क। मास्क है वो हमारे, हमारे माउथ को प्रोटेक्ट करता है। जैसे कि कुछ केमिकल्स होते हैं जिसके ऊपर हमें जैसे मुंह क-, मुंह करते हैं तो उससे हमारी बॉडी है वो डैमेज हो जाती है। तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हमें मास्क की आवश्यकता होती है। इसके अलावा, इसके अलावा हमें ज़रूरत होती है कैप की, यानी कि जब हमारे, जब हम लैब के अंदर जाते हैं तो हमारी हेड को कैप की आवश्यकता होती है, जिससे हमारे बाल डैमेज ना हो यानी हेयर डैमेज ना हो। इसके लिए हमें ये कैप की आवश्यकता होती है। और इसके अलावा, इसके अलावा हमें चाहिए गोगल्स, यानी गोगल्स। गोगल्स है हमारी आंखों को प्रोटेक्ट करते हैं। जैसे कि हम ये पहनने के बाद यदि हम कोई भी एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं तो हमारी आंखों को कोई इफ़ेक्ट नहीं होता है। तो हमें गोगल्स की बहुत आवश्यकता होती है।
फिर चाहिए हमें pharmacy kit के लिए हमें चाहिए सैनिटाइज़र, यानी जैसे कि मैंने थोड़ा सा सैनिटाइज़र ले रखा है। जब हम एच की लैब के अंदर जाते हैं तो उस टाइम हमें सैनिटाइज़र की बहुत आवश्यकता होती है, यानी कि जिससे एंटीबैक्टीरियल कोई भी एरर ना आए, इसके लिए हमें सैनिटाइज़र का यूज करना पड़ता है। उसके अलावा हमें चाहिए स्प्रिट। जब भी हम हेमेटोलॉजी के प्रैक्टिकल करते हैं, यानी कि एच के अंदर हेमेटोलॉजी के प्रैक्टिकल करते हैं, उस टाइम हमें हैंड को क्लीन करने के लिए यानी एंटीबैक्टीरियल करने के लिए स्प्रिट की आवश्यकता होती है। तो मैंने ये देखो स्प्रिट की बोतल ले रखी है जो pharmacy kit के अंदर हमें रखनी है। उसके अलावा हमें लेनी है ग्रीसलिन। ग्रीसलिन क्या है कि ग्रीसलिन कुछ मटेरियल होते हैं जिसमें हमें ग्रीसलिन की आवश्यकता होती है, या फिर जब भी हमें बॉडी को प्रोटेक्ट करने के लिए ग्रीसलिन की आवश्यकता होती है तब हमें ग्रीसलिन यूज़ में लेनी पड़ती है, जिसके लिए तो हम ग्रीसलिन भी ले रहे हैं। उसके अलावा हमें चाहिए पॉली बैग्स, यानी कि पॉली बैग्स। पॉली बैग्स कई प्रकार की आती है, जैसे कि हमें वन ग्राम की लेना है तो जैसे ये पॉली बैग है, इसके ऊपर इस तरह से <clears throat> ले, लेबल किया, जैसे कि ये मैंने लेबल कर रखा है। लेबल के अंदर कुछ भी जब हमने एक्सपेरिमेंट किया है उसके बाद कोई भी क्रिस्टल है या फिर पाउडर है उसको इसके अंदर डाल के फाइल में सबमिट करना होता है, तो उसके लिए हमें पॉली बैग की आवश्यकता होती है। तो सब हम पॉली बैग को भी pharmacy kit के अंदर डालते हैं। पॉली बैग कई प्रकार के आते हैं, जैसे छोटी हो गई ऐसे ब, मतलब कुछ बड़ी भी पॉली बैग भी हमारे पास होनी चाहिए, जिससे कि हमें कुछ ज़्यादा क्रिस्टल या पाउडर है तो उसको बड़ी पॉली बैग के अंदर डाल सकें। फिर उसके बाद हमें चाहिए ड्रॉपर, यानी कि ड्रॉपर। ड्रॉपर से हम कुछ एसिड्स होते हैं, उसके अलावा कुछ और मतलब जिसको हम टच नहीं कर सकते उसको ड्रॉपर की सहायता से, जैसे कि हेमेटोलॉजी के अंदर हीमोग्लोबिन का टेस्ट करते हैं उस टाइम हमें वाटर को ड्रॉपर की सहायता से और उसके अलावा S two S O four को ड्रॉपर की सहायता से हमें डालना होगा, तो उस टाइम ड्रॉपर की हमें आवश्यकता पड़ेगी। उसके अलावा चाहिए हमें कॉटन। जब हम जब हम laboratory के अंदर होते हैं उस टाइम हमारे जैसे कि एच में हेमेटोलॉजी के अंदर हमारे को नीडल नीडल लगाई जाती है तो उस टाइम ब्लीडिंग होती है तो गोज की आवश्यकता होती है। तो कॉटन हमारे पास होनी चाहिए, ज़्यादा नहीं थोड़ी मात्रा में हम कॉटन ले सकते हैं, जैसे कि मैंने थोड़ी मात्रा में कॉटन ले रखी है। इसके अलावा हमें चाहिए बटर पेपर। बटर पेपर जब हम केमिस्ट्री लैब में या फिर शूटिक्स लैब के अंदर जाते हैं, फार्मास्यूटिक्स लैब और केमिस्ट्री लैब के अंदर और एनालिसिस लैब में इसका बहुत मोस्ट होता है, क्योंकि जब ही हम किसी भी क्रिस्टल या फिर पाउडर फॉर्म में जब कोई केमिकल होता है तो उसको बटर पेपर के ऊपर ही हम तोलते हैं तो उसको लिए हमें बटर पेपर को ट्रे के आकार का बना करके उसके ऊपर हम मेजर करते हैं। उसके अलावा हमें चाहिए, या तो आप ले सकते हो, या तो आप लेबलिंग के लिए वो ले स्टिकर ले सकते हो, लेबल स्टिकर। लेकिन मैंने जैसे कि ये माइक्रोपोर लिया है, माइक्रो टेप लिया है जिससे मैं लेबल करता हूँ। और यदि आपको माइक्रो टेप नहीं मिले, नहीं अच्छा लगे तो आप स्टिकर भी ला सकते हो। उसके अलावा आपको गोंद रखना पड़ेगा, गोंद आपको लेबल के टाइम काम आता है। और इसके अलावा आपको खाली कंटेनर चाहिए होते हैं। खाली कंटेनर के लिए आपको जैसे कि मैंने ये ले रखा है, खाली कंटेनर है मेरा। जब भी मैं प्रैक्टिकल करता हूँ फार्मास्यूटिक्स के अंदर, उसका सबमिनेशन कराने के लिए मैं ये खाली कंटेनर यूज करता हूँ। लेकिन ये जैसे लेबल किया हुआ है पहले से, तो इस लेबल को हटा करके मैं माइक्रोपोर के द्वारा लेबल करता हूँ। तो उसको इस तरह से डिज़ाइन आकार दिया है, जैसे कि मैंने ये डिज़ाइन दे रखा है, उसके ऊपर मैं लेबल करूँगा। यानी कि लेबल किस तरह करना होता है, जैसे इसी तरह करना है जैसे कि अपना प्रिंट आउट आता है, जैसे एस्ट्राजिन सिरप आईपी लिखा हुआ है उसी तरह अपना। उसके अलावा हम आप दे सक देख सकते हैं जैसे कि ये बैच नंबर दिए हुए हैं, M G F and manufacturing date दी हुई है और एक्सपायरी डेट भी दी हुई है आपको। और उसके अलावा ये जैसे थर्टी एम एल बनाई हुई है सिरप है ये अपनी, और इसके अंदर क्या क्या मिलाया गया है ये देखो आप देख सकते हैं। Each five M L contents contents लिया हुआ है, कलर भी बता रखा है, इस डोजेज भी दे रखी है, इसमें स्टोरेज कैसे करना है, ये सारी ऐसी लेबल आपको इसी इसके ऊपर करनी पड़ेगी। अभी तक तो ये खाली कंटेनर है, जब हम प्रैक्टिकल करते हैं उसके बाद हम सबमिनेशन करते हैं तो उस टाइम इसके ऊपर लेबल करनी पड़ती है। उसके लेबल करने के लिए हमें या तो आप रंगीन कलर के स्केच ले सकते हो, लेकिन मैंने पहले से इसके ऊपर कलर किए हुए हैं तो मैं स्केच नहीं लेता। इसके अलावा मैं ये मैं इस प्रकार की पेन या फिर मार्कर ले सकता हूँ, जैसे कि मैंने ब्लू कलर का मार्कर ले रखा है, इससे मैं लेबल करता हूँ। तो इसके अलावा आप जैसे कि ये कैंची है, इसका यूज़ होता है जैसे भी बटर पेपर है, बटर पेपर को हम कट करने के लिए कैंची का यूज़ किया जाता है। इसके अलावा कुछ और भी चीज़ें आती हैं जिसके हम कैंची का यूज़ किया जाता है, तो ये भी हमारे लिए बहुत मोस्ट होती है। इससे हमारी फार, पूरी pharmacy kit तैयार होती है। जैसे अभी मैं आपको सजा करके pharmacy kit दिखा दिखा रहा हूँ।
जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैंने अपनी pharmacy kit पूरी तैयार कर ली है, तो इसको इसको हम बंद करके अपने कॉलेज लैब के अंदर लेके जा सकते हैं। इसके जब भी हमें जिस भी चीज़ की आवश्यकता होती है उस टाइम हमें सबसे पहले अपने को खुद को रेडी होना पड़ता है, जैसे एप्रन पहनना, ग्लव्स पहनना और हैंड हैंड कैप पहनना। उसके अलावा स्प्रिट वो सैनिटाइज़र से हा, हाथों को क्लीन करना, इस तरह से, और गॉगल्स पहनना, इस तरह से पहले खुद को तैयार होकर के फिर बाद में एक्सपेरिमेंट करेंगे तो उससे हमारी बॉडी डैमेज नहीं होगी। उसके अलावा उसके अलावा हमारा हमारा जब भी एक्सपेरिमेंट करते हैं उसके अंदर कोई एरर नहीं आएगा। तो इसे ये हमारा पूरा pharmacy kit तैयार हो गया है। ये देखिए, मैंने पूरा अपना बॉक्स तैयार कर लिया है, जिसके अंदर मैंने अपनी सारी जैसे सैनिटाइज़र हो गया है, मेरी स्प्रिट हो गई है, खाली कंटेनर हो गया है, कैंची हो गई है और ग्लव्स हो गई है, गॉगल्स हो गई है, मास्क हो गया है और अपना जो मार्कर रखा है मैंने। उसके अलावा मैंने ड्रॉपर रखी है मेरी और पॉली बैग्स भी डाले हैं। तो ये सभी सारी चीज़ों को मिला करके मैंने अपना पूरा pharmacy kit तैयार कर लिया है। इसको अब मैं आराम से कॉलेज में लेके जा सकता हूँ। जब भी ज़रूरत होती है मेरे को लैब के अंदर, मैं इसको खोल के यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको भी जो न्यू स्टूडेंट है pharmacy के उन और उसके अलावा जो भी मेडिकल के स्टूडेंट है जिसको लैब के अंदर जाना होता है, उनके लिए ये बहुत मोस्ट इम्पो वीडियो है। तो आप सभी को जो जो रिक्वायर्ड होती है वो आपको ये लेनी है, जिससे आपकी बॉडी डैमेज नहीं हो और आप आसानी से एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। दूस pharmacy kit तैयार करना सबसे पहला फार्मा स्टूडेंट का काम होता है। यदि कॉलेज नहीं करवाए तो खुद से आप बना सकते हो। तो दोस्तों, आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।